Hello everyone, Vijay Academy Indore में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो इस वीडियो में हम आपसे आपके सवाल जानना चाहते हैं, मतलब मैं क्या कहना चाहता हूं उसको मैं आपको डिटेल में समझा देता हूं कि देखिए, अभी हमारा नोटिफिकेशन आया है सिलेक्शन एग्जाम को लेकर के कि सिलेक्शन एग्जाम जो आपकी वर्ग एक की होने वाली है उस एग्जाम को लेकर के नोटिफिकेशन आया है। और उस नोटिफिकेशन से अगर हम जाएं तो अभी हमारे पास 90 दिन है, 90 डेज अप्रोक्स हमारे पास अभी हमारे हाथ में है। तो मैं ये चाहता हूं कि आज आप बैठें अपने साथ, मतलब बैठें और ये सोचें कि आपके दिमाग में क्या-क्या सवाल हैं, क्योंकि देखिए सवाल आपके पास होते हैं, कई बार आप हमसे पूछते नहीं हैं अभी किसी भी कारण से और फिर आप बाद में पूछते हैं। तो हम ये चाहते हैं कि आप ये 90 दिनों की तैयारियों को स्टार्ट करने के लिए, मतलब ये जो 90 दिन मिले हैं आप इसमें केवल तैयारी करें, जो भी आपके सवाल हो वो आज हमसे आप पूछ लें। आज मैं आपके लिए वीडियो लेकर के आने वाला था 1 मई को, बट मैं आपके लिए वीडियो आज से इसलिए नहीं लेकर के आया, मैं ये चाहता था कि वीडियो क्लासेस लेने के पहले आपसे ये बात कर ली जाए, आपसे ये पूछा जाए कि आपके मन में क्या-क्या सवाल है। जैसे आपके मन में एक सवाल होगा कि सर सिलेबस भी आ गया है, सिलेबस में 20 यूनिट है, तो 20 यूनिट कितने कवर कैसे करें, ऐसा कोई सवाल है आपके बस में कि सर 20 यूनिट कवर तो हो जाएगी ना, हम पढ़ तो अच्छे से लेंगे ना, ये आपके मन में सवाल है। या आप एग्जाम को लेकर के थोड़े घबराहट में हैं कि सर क्या होगा, सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, आ, क्या करें सर, कुछ समझ नहीं आ रहा। या आपका ये सवाल है कि सर मैं हाउस वाइफ हूँ, ठीक है सर, मैं क्या हूँ, हाउस वाइफ हूँ सर, तो अब मैं कैसे मैनेज करूँ, मेरे को टाइम कम मिलता है। या आप एक पर्सन ऐसे हैं जो हैं वर्किंग में, मतलब आपके घर के ऊपर आपकी आपके ऊपर घर की जिम्मेदारियां हैं, तो आपको जॉब करना ज़रूरी है, तो आप जॉब करते हैं और उसके साथ साथ आप स्टडी कर रहे हैं, तो आप जॉब के साथ स्टडी कर रहे हैं और आपके लिए ये एग्जाम भी उतनी इंपॉर्टेंट है और आपकी जॉब भी उतनी इंपॉर्टेंट है। तो आपके मन में ये सवाल है कि सर मैं जॉब के साथ कैसे स्टडी को मैनेज करूँ, क्या मैं जॉब के साथ साथ अपनी ये 90 डेज की स्टडी मैनेज कर सकता हूँ, ऐसे सवाल हैं। तो आपके मन में जो भी सवाल हो, मतलब मैं यहाँ पर आपको ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपको आपका एक क्वेश्चन जो आपके मन में है और वो क्वेश्चन आपको ऐसा लगता है कि ये क्वेश्चन अगर मैंने सर से पूछा तो हो सकता है कि ये जो सवाल है, जो ये सवाल क्वेश्चन मार्क का चिन्ह है, अगर मैंने ये क्वेश्चन सर से पूछ लिया तो ऐसा लगेगा सिली क्वेश्चन है। अगर आपको ऐसा लगता है कि सिली क्वेश्चन है तो भी आप पूछ लीजिए, क्योंकि हर क्वेश्चन सिली नहीं होता है। चाइनीज भाषा में एक कहावत है, चाइनीज में एक कहावत कही जाती है, उसमें ये कहा जाता है कि जिंदगी भर के मूर्ख होने से अच्छा है कुछ देर का मूर्ख होना, मतलब 2 मिनट का मूर्ख हो जाइए। अगर आपको ऐसा लगता है कि क्वेश्चन अगर हमारा ऐसा है, सिली है, कोई से हम पूछेंगे तो मूर्ख साबित होंगे, तो 2 मिनट का मूर्ख होना जिंदगी भर के मूर्ख होने से अच्छा है। तो अगर आपको वो ऐसा भी लग रहा है कि मेरा क्वेश्चन सिली है तो भी आप पूछ लें।
हम ये चाहते हैं कि ये जो 90 डेज हैं आपके पास, ये जो 90 डेज हैं, जब आप ये 90 डेज की तैयारी स्टार्ट करें सिलेक्शन एग्जाम की इस 90 डेज की, तो आप अपनी तरफ से पूरी तरह क्लियर हो, आप अपनी तरफ से क्या हो, पूरी तरह क्लियर हो कि हाँ अब मेरे को पढ़ाई करनी है। क्योंकि देखिए आज हमारे पास 90 डेज है, ये इतना समय है कि हम अपनी तैयारी बहुत अच्छे से कर सकते हैं। बट अगर आप एग्जाम के 20 दिन पहले आएंगे और ये कहेंगे कि सर मुझे ये समस्याएं आ रही हैं, या 30 दिन पहले आएंगे और कहेंगे कि सर मुझे इस तरह की समस्याएं आ रही हैं, जो समस्याएं आज आपको आ रही है पर आप इस पर हमारे से बातें जब करेंगे, 20 दिन करेंगे, तो आप बताइए क्या ज्यादा अच्छा है, 90 दिन पर उस पर डिस्कस कर लेना, बात कर लेना कि सर ये समस्याएं आप इस पर कुछ बता सकते हैं, या 20 दिन पहले। ज-, जरूरी सी बात है कि जाहिर सी बात है कि वो 90 दिन पर अगर हम बात करेंगे तो ज्यादा अच्छा हमारे पास विकल्प होगा। तो इसलिए ये एग्जाम के लिए जो हम क्लासें लेने वाले थे उससे पहले हम ये चाहते हैं कि आपके माइंडसेट को हम समझना चाहते हैं कि आपके दिमाग में क्या-क्या क्वेश्चन है इस एग्जाम को लेकर के, या आपके दिमाग में क्या तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं, उन सभी क्वेश्चनों को आप हमें भेजिएगा। हमारा नंबर व्हाट्सअप नंबर है, आपको पता ही है, जैसे eight nine six two four two nine six five three, इस नंबर पे आपको अपने सवाल भेजने हैं, बेझिझक भेजने हैं। आपके ना तो सव-, आपके ना तो नाम बताया जाएगा, ना ही आपकी कोई डिटेल बताई जाएगी, केवल आपका होगा यहाँ पर एक क्वेश्चन, वो क्वेश्चन होगा और उस क्वेश्चन के बाद होंगे हमसे जो उसमें बेस्ट आंसर होगा, हमारी तरफ से वो बेस्ट आंसर आपके लिए दिया जाएगा। तो आपको क्या करना है, इन 90 दिनों को, ये 90 दिन बहुत महत्वपूर्ण हैं, तो इन 90 दिनों को हम ये चाहते हैं कि आप बहुत अच्छे से यूज करें और बहुत तरीके से इसका इस्तेमाल करें, क्योंकि ये 90 दिन जिंदगी बदलने वाले दिन है। अगर हम इन 90 दिनों को बहुत अच्छे से यूटिलाइज कर लेंगे ना, तो पूरी जिंदगी बदल जाएगी। और देखिए, सरकारी नौकरी में जिंदगी आपकी या मेरी नहीं बदलती, मतलब ऐसा नहीं होता है कि केवल हम अगर सिलेक्ट हुए हैं तो हमारी ही जिंदगी बदलती है, हमारी पूरी फैमिली का लाइफ स्टाइल चेंज हो जाता है, हमारी पूरी फैमिली की जिंदगी बदल जाती है और काफी अच्छी सैलरी मिल रही है, चालीस हजार प्लस सैलरी, सैलरी मिलेगी वर्ग एक के टीचर के लिए। तो इसलिए जो भी सवाल हो आपके, जो भी सवाल हो बेझिझक पूछिएगा, डिटेल में अपने सवाल को हमसे डिस्कस करिएगा। अगर आपसे लिखने में आपको थोड़ी सी दिक्कत हो या आप उतने अच्छे से एलोबरेट नहीं कर पाए अपने आप को लिखते हुए, तो आप हमें क्या कर सकते हैं, आप हमें वॉइस नोट भेज सकते हैं, है ना। वॉइस नोट का भी ऑप्शन होता है व्हाट्सएप में, तो आप उस वॉइस नोट के थ्रू हमें अपना सवाल डिटेल में भेज सकते हैं कि सर ये समस्याएं मेरे मन में है एग्जाम को लेकर के। तो हम ये चाहते हैं कि ये तैयारी को स्टार्ट करने से पहले आप उन समस्याओं से पूरी तरह पार पा लें, उन समस्याओं को पूरी तरह दूर कर लें। और रही बात, तो देखिए हमने आपको कई सारे वीडियो भी अपलोड, अ, अवेलेबल करा रखे हैं, तो आप उससे भी अपनी तैयारी तो कर ही सकते हैं। और हम आपको ये श्योरिटी दिला दें कि जो 20 यूनिट है, पूरी की पूरी 20 यूनिट का पूरा सिलेबस कवर किया जाएगा और पूरा सिलेबस वापस से लेटेस्ट रिकॉर्ड होकर रखे आपके साथ शेयर किया जाएगा।
अम, पूरा की पूरा, तो वो तो हम कवर करेंगे, पर उससे पहले हम ये चाहते हैं कि ये सारी बातें आपके मन में से हमारे पास आए, ताकि हमको समझ में आए कि आपके मन में क्या सवाल है, आप इस एग्जाम को कैसे ले रहे हैं, आपको इस एग्जाम को लेकर के आपके मन में क्या दुविधाएं हैं, क्या समस्याएं हैं, क्या-क्या चीजें हैं। तो और हर एक चीज को, हर एक क्वेश्चन को आप हमारे से शेयर करें, ताकि हम एक रोड मैप बना सके, एक पूरा खांचा बना सके कि हाँ ये ये समस्याएं हैं और अब इस पर क्या-क्या किया जा सकता है हमारी तरफ से, या क्या हम आपकी सहायता कर सकते हैं। उसके लिए हम फिर क्या करेंगे, सबके क्वेश्चन को जो कॉमन होगा उसमें कि हाँ ये कॉमन चीजें हैं, ये तो हर को आ रही हैं समस्या, उन पर क्या करेंगे, वीडियो लेकर के आएंगे, ताकि आपको समझ में आए कि हाँ अब मुझे इस तरह से चलना है। क्योंकि देखिए अगर आपके पास 4 घंटे रहेंगे तो 90 दिन के लिए 4 घंटे के हिसाब से, 4 आवर स्टडी के हिसाब से भी हम 90 दिन का प्लान अच्छे से कर सकते हैं। तो अभी हमारे पास एक अच्छा समय है, इसलिए ये वीडियो मैं लाया हूँ। हाँ, मैं आपकी क्लासें आज से लाने वाला था, पर मुझे ऐसा लगा कि क्लासें देने से ज़्यादा ज़रूरी है आपके साथ ये बातें करना, क्योंकि अभी हमारे पास समय है, हम अपनी चीज़ों को अच्छे से प्लान कर सकते हैं। तो इसलिए आपके जो भी क्वेश्चन है इस एग्जाम को लेकर के, ए, जो भी क्वेरी आ रही है कि सर ये समस्याएं हैं, ये क्वेश्चन है मेरे मन में एग्जाम को लेकर के, या मुझे इस दुविधा में हूँ, मुझे इस तरह का घबराहट हो रही है, या सर, अ, मेरे को ये दिक्कत आ रहा है, मैं जॉब करता हूँ, तो जो भी आपकी समस्याएं हैं और हर एक समस्या को आपको क्या करना है, हमारे साथ डिस्कस करना है। ठीक है, सारे वीडियो अवेलेबल हैं, उन वीडियो को भी देखना है। जो क्वालिफाई एग्जाम के वीडियो उसमें कई सारे टॉपिक्स ऑलरेडी कवर है, जैसे बैंक रिकंसिलिएशन, ये सारे, तो वो वहां से भी आप कवर करते जाएंगे। वीडियो तो आप कवर कर लेंगे, उस पर भी मैं वीडियो लेकर के आऊंगा। बट जो सवाल हैं उन सवालों का हम ये चाहते हैं कि इस तैयारी को स्टार्ट करने से पहले उन सवालों के जवाब आपके पास होने चाहिए कि हाँ अगर मेरे पास कम समय है तो मैं इस तरह से प्लान करूंगा, अगर स-, मैं, अ, जॉब में हूँ तो मैं जॉब के साथ साथ अपनी पढ़ाई को इस तरह से स्टार्ट करूंगा, अगर मैं हाउस वाइफ हूँ तो हाउस वाइफ के काम करते हुए मैं अपनी स्टडी को इस तरह से कंटिन्यू रखूंगा, अगर मैं स्टूडेंट हूँ, केवल मैं पढ़ ही रहा हूँ, तो मैं पूरी ईमानदारी से फोकस होकर के स्टडी कैसे कर पाऊंगा। तो हर एक चीज का आज आपके पास आंसर हो, ताकि ये जो 90 दिन है, ये 90 दिन हम अच्छे से यूटिलाइज करें, क्योंकि ये आखिरी लड़ाई साबित होगी। अगर हमने ईमानदारी से इन 90 दिनों का यूज कराना तो जिंदगी की आखिरी लड़ाई साबित होगी। मतलब अगर हमने इसमें अपना 100% दिया ना, तो ये मैं आपको दावा कहता हूं कि आप आखिरी बार कोई एग्जाम में बैठेंगे, सरकारी एग्जाम में, क्योंकि वर्ग एक इतनी अच्छी पोस्ट है कि सामान्यतः फिर आपकी, अ, जो संघर्ष है उन पर विराम लग जाएगा और आपको एक अच्छी जिंदगी, अ, होगी। और सरकारी एग्जाम, सरकारी पोस्ट, सरकारी नौकरी, अ, कितनी अच्छी होती है, समाज में उसकी कितनी इज्जत है, ये आप मुझसे ज़्यादा बेहतर जानते हैं। तो इसलिए मैं ये चाहता हूं कि तैयारी करने के पहले हम इन 90 दिनों का एक बार फोकस कर ले कि हाँ मुझे ये समस्या है, इसका मेरे पास आंसर है, अब मैं इन 90 दिनों को ऐसा यूज करूं। ठीक है, आप क्वालिफाई हैं, आपको पहले ही बहुत अच्छा नॉलेज है, तो हम ये चाहते हैं कि ये जो 90 दिन है हम इसको अच्छे से यूज करें। तो आपको क्या करना होगा, जो भी क्वेश्चन है आपके दिमाग में।
आज एक तारीख है, आप आज अपने जो भी मैसेजेस हैं हमें इस नंबर पर ज़रूर से भेजिएगा कि सर ये ये दिक्कतें आती हैं पढ़ती समय, ये ये समस्याएं हैं, आप हमें इस पर मैसेज करिएगा। टीम वो सारे आपके मैसेजेस हैं वो रीड करेगी, उन्हें नोट करेगी, वो हमें फॉरवर्ड किए जाएंगे और फिर हम क्या करेंगे, उन पर आने वाले टाइम में वीडियो लेकर के ज़रूर आएंगे। ठीक है, आने वाले टाइम का मतलब ये है कि 2 और 3 तारीख को मैक्सिमम 2 या 3 तारीख में आपके ये वीडियो भी आ जाएंगे, साथ में आपके क्लासेस के वीडियो भी आ जाएंगे। 2-3 मई में आपको ये 2 दिन में, 2 से 3 दिन में हम सारे वीडियो आपको दे देंगे। जो भी आपके क्वेश्चन होंगे उन सबके आंसर दे देंगे, ताकि आप अपनी तैयारी को ईमानदारी से रखें। तो जो भी क्वेश्चन हो, सिली से सिली क्वेश्चन भी आपका आमंत्रित है। हर एक क्वेश्चन आप बेझिझक पूछिए, ताकि आपकी जो आपके जो मन के विचार हैं वो हम तक जरूर पहुंचे, ताकि हम अपने आप को उस तरह से ढालें, हम आपको उस तरह से सपोर्ट कर पाएं। देखिए, सारी चीजों का जो मेन पर्पस है वो ये है कि आपको इस बार सरकारी टीचर बनना है। जिस दिन वर्ग एक का रिजल्ट, सिलेक्शन एग्जाम का रिजल्ट खुले, हमारा फोन एकेडमी का ये फोन नंबर रिंग होना चाहिए और आपकी तरफ से जवाब आना चाहिए कि सर मैं सिलेक्ट हो गया हूँ या सर मैं सिलेक्ट हो गई हूँ। 2018 में जैसे हमारे स्टूडेंट सिलेक्ट हुए थे, हम ये चाहते हैं कि 2023 में भी आप धमाकेदार तरीके से सिलेक्ट हों और हमारे इस नंबर पर आपके बहुत प्यारे मैसेजों का हमारे इंतजार रहेगा। तो उसके लिए हमसे आप जो चाहते हैं आप बोलिए कि सर ये ये, ये आप हमें दीजिए, या सर हमें ये दिक्कतें आ रही तो इसका क्या सोल्यूशन है। हम आपके साथ पूरी तरह से ईमानदारी से मेहनत करने के लिए तैयार हैं और आप भी पूरी ईमानदारी से मेहनत करिए। जो भी क्वेश्चन है उनके आंसर आज हम 90 दिनों में निकाल सकते हैं, क्योंकि देखिए अगर आप एक सरकारी टीचर बन गए ना तो जितनी खुशी आपको होगी उतनी ही खुशी हमें होगी कि हमें लगेगा कि हाँ हम जो पढ़ाते हैं या जो हमारे पास नॉलेज है आज उसका इम्पैक्ट ये आया कि हमने एक परिवार की जिंदगी बदल दी। क्योंकि एक सरकारी पोस्ट केवल एक व्यक्ति की नहीं होती, उस पूरे परिवार की जिंदगी बदलने वाली होती है। तो इसलिए आप बेझिझक होकर के क्वेश्चन पूछिएगा, हम पूरी मदद करेंगे आपकी। इन 90 दिनों में पूरी Vijay Academy की टीम आपके साथ है, दोनों सर आपके साथ हैं, पूरी ईमानदारी से पढ़ने वाले हैं। उसका बस एक ही पर्पस है हमारा, जो आपके दिमाग में भी होना चाहिए, वो होना चाहिए कि इस बार मुझे सरकारी टीचर बनना है। और आपको जो भी क्वेश्चन है वो पूरी तरह आमंत्रित है, हम पूरी तरह मेहनत करने के लिए तैयार हैं, आप हमारे साथ पूरी तरह मेहनत करेंगे और हम ये इतिहास जरूर रचेंगे, एक बहुत जबरदस्त रिजल्ट लेकर के आएंगे। जैसे क्वालिफाई एग्जाम में आपने हमें उम्मीद से 2 गुने रिजल्ट अच्छे दिए हैं, हमारी मेहनत पर आपने मेहनत करी और उसका परिणाम ये हुआ कि जितना हम सोचते थे कि हमारा रिजल्ट अच्छा जाएगा, मतलब हमें भी एक उम्मीद होती है सर, आपको भी पता गवर्नमेंट एग्जाम काफ़ी टफ होती है, रिजल्ट बहुत टफ निकलते हैं, क्वालिफाई वर्ग एक में करना अपने आप में टफ होता है, उसके बावजूद जो रिजल्ट हमारे पास आए वो हमें भी गदगद करने वाले थे, मतलब हमारी उम्मीद से 2 से 3 गुना रिजल्ट अच्छे आए थे।
तो वैसे ही हम यहाँ चाहते हैं, वैसे ही हम उससे भी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट इसमें चाहते हैं। तो इसलिए जो क्वेश्चन हो सारे पूछ लीजिए, 90 दिनों में हम उसकी पूरी प्लानिंग कर लेंगे और आज ही से सारी समस्याओं को हल करके फिर तैयारी में उतरेंगे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जो भी आपका क्वेश्चन हो वो आपको क्वेश्चन यहाँ पर भेज देना है कि सर ये दिक्कतें हैं, सर ये समस्याएं हैं, इसका क्या करें सर। तो ऐसे आपको हमें क्वेश्चन भेज देना है, जो भी उससे रिलेवेंट हमारे तरफ से जो भी हमारा बेस्ट नॉलेज होगा दोनों ही सरों का, उस पर बेस्ड आपके लिए हम वीडियो लेकर के आएंगे कि आपको ये समस्याएं, उसका ये आंसर हो सकता है, आप इस तरह से आप अपनी तैयारी आगे करिए। और फिर उसके साथ साथ हम जो भी सिलेबस है वो तो ईमानदारी से कवर करेंगे। तो जो भी क्वेश्चन हो आप ज़रूर से पूछिएगा और हम वीडियो क्लासेस पूरी कवर कराएंगे। ऑलरेडी आपको बहुत सारा कंटेंट मिला हुआ है, वो भी देखते जाइए। क्वालिफाई एग्जाम का सिलेबस एक बार वापस से देख लीजिए, साथ ही साथ जो नया वीडियो आए उनको भी देखते जाइए। तो आपके क्वेश्चनों का हमें इंतजार रहेगा, जो भी क्वेश्चन होंगे उनके आंसर हम आने वाले वीडियो में 1 से 2 दिनों के अंदर वो भी वीडियो लेकर के आकर के आपको सारे आपके जो भी डाउट हैं, जो भी सवाल हैं, उनके आंसर दे दिए जाएंगे। तो बस ये 90 दिन और इस बार मेहनत करने की जरूरत है, बस ये 90 दिन, इस बार इतनी ईमानदारी से इन 90 दिनों को पढ़िए कि बस ये अंतिम बार हो। तो चलिए इसी, अ, शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। नमस्कार।